Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिना झंझट यानी कि प्लेट्स वगैरह की बिना झंझट की ये सलवार। ना तो इसमें कलियां डालने का कोई झंझट है, ना ही प्लेट्स डालने का। इलास्टिक इसमें हम लगाएंगे और बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और जल्दी भी बन जाती है। तो सबसे पहले सलवार का कपड़ा जो भी आपके पास नॉर्मल कपड़ा होता है वो ले लेंगे और उस कपड़े को पहले हम डबल फोल्ड कर लेंगे। देखिए एक तय, दो तय, किनारी वाली साइड मेरे हाथ की साइड है। डबल फोल्ड करके इसको फिर एक और फोल्ड हम इस तरह से करेंगे। फोर फोल्ड हमने कपड़े को कर लिया है। लंबाई लेने के लिए पहले दो इंच की मार्किंग जो है इस तरह से इलास्टिक के लिए हम ले लेंगे। तो दो इंच के बाद देखिए इस तरह से नीचे को हमने तैयार लंबाई लेनी है, उसमें मार्किंग करनी है और आधा इंच जो है पोंचा मोड़ने के लिए रख लेना है। बिल्कुल आधा इंच पोंचा इसमें अलग से हम लगाएंगे बुकरम के साथ। यहाँ पे जितना आपको पोंचा रखना है उतना रख सकते हैं, यानी कि मूरी। तो जितनी आप ज़्यादा बड़ी आपको पहननी है, छोटी, वैसे आजकल छोटी मूरी ही पहनते हैं। अब इधर हम देखिए यहाँ से तीन इंच पीछे को करेंगे, बाकी पूरा घेरा सलवार में हम रहने देंगे। तो सिर्फ तीन इंच पीछे को करके नीचे को सोलह इंच का आसन ले लेंगे और इसमें आसन की यहाँ पे गोलाई हम दे लेंगे। ना तो इसमें बेल्ट लगेगी, ना प्लेट्स डलेगी, ना तो इसमें कलियाँ लगेगी। तो बस सिंपल से जल्दी से बन जाती है। अब देखिए यहाँ आसन से मूरी तक को हमने इस तरह से मिला लेना है और फिर इसको कटिंग कर लेंगे। पहले देखिए हमने यहाँ से इसको कट कर लिया है और अब देखिए इस तरह से हम इसको कट करेंगे, आसन से भी कट कर लेंगे। ये देखिए इस सलवार को सिलना भी बहुत ज़्यादा आसान है। सबसे पहले हमें आसन में सिलाई लगानी है। ये देखिए यहाँ पे इस बिना हिलाई डुलाई कपड़े को पहले हम खोलेंगे और ये दो तय ऐसे है तो इसमें यहाँ पे और यहाँ पे आसन में सिलाई पहले लगा लेंगे। तो आसन में सिलाई देखिए मैंने लगा ली है। अब हम देखिए इसमें इलास्टिक लेंगे। इलास्टिक जितनी आपकी कमर है उसमें से आपको तीन इंच जो है कम इलास्टिक लेना है, या आप खींच के कमर के अराउंड भी ले सकते हैं। नीचे हम पोंचे भर लेंगे। तो आपको पोंचे चौड़े भरने हैं, पतले भरने हैं, आप अपने हिसाब से इस पर बुकरम ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऐसे हमें कपड़ा ले लेना है जो बचा हुआ कपड़ा है और इस तरह से एक साइड हम पहले बुकरम को बंद करेंगे और यहाँ पे एक पैर के लिए देखिए मैंने कपड़ा छोड़ा है और इस तरह से पोंचे से अटैच करके इसको फोल्ड कर लेंगे। तो पहले देखिए वो कपड़े को मैं इस तरह से देखिए बुकरम में फोल्ड करके सिलाई लगा रही हूँ और थोड़ा सा मैंने सिलाई के लिए छोड़ा है कपड़ा। तो अब देखिए इसको जो हमने कपड़ा छोड़ा था थोड़ा सा एक पैर का, वो इस तरह से सलवार के पोंचे के साथ रख के इसको हमने सिलाई लगानी है। तो इस तरह से अलग से पोंचा अटैच करके जो है सलवार बनाई जाती है। अगर बिगनर्स के लिए ये ट्रिक हेल्पफुल है।
और अब देखिए इसको हम फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे जो है पोंचे का डिज़ाइन कोई भी भर सकते हैं। देखिए इस तरह से पोंचे को फोल्ड कर लेंगे। अगर आप बिगनर है और आपके यहाँ पे झोल पड़ता है तो इसके लिए मैं आपको ट्रिक बताती हूँ। देखिए कपड़े को जो है अपनी साइड को खींचना नहीं है, बस इस साइड को कपड़े को हमें सीधा करते रहना है और फिर आपका जो पोंचा है बिना सिलवट का जो है अच्छा से आ जाता है। अब इलास्टिक को पहले देखिए जोड़ लेंगे तो पहले इलास्टिक को हमने बंद कर लेना है, उसके बाद फिर हम सलवार में अटैच करेंगे। देखिए बंद कर लिया है। लगाती बार ये ध्यान रखना है कि सिलवट नहीं आनी चाहिए आपके इलास्टिक में। अब देखिए सिंपल से इस तरह से हम इसको जो है सिलाई लगाते जाएँगे। इलास्टिक के ऊपर हमारी सिलाई नहीं आनी चाहिए, बस इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो इस तरह से आसानी से इलास्टिक जो है वो लग जाती है। अब खींच के इसमें एक से दो सिलाई हम और लगाएँगे। तो इस तरह से इलास्टिक भी आसानी से लग जाती है। बस पहले इलास्टिक को बंद कर लेना है और फिर जो है इसमें सलवार में अटैच करना है। तो इलास्टिक भी मैंने लगा ली है। अब जितना पोंचा हमें रखना है, मोरी रखनी है, पोंचा मोरी आप जो भी कहते हैं, तो इस तरह से रख के फिर हम इसमें खींच के सिलाई लगाएँगे। इससे जो है हमारी जो सलवार है ऊपर को उठेगी नहीं है। इस तरह से देखिए खींच के हमने सिलाई लगानी है, तो इससे फिर क्या होगा कि सलवार जो है ऊपर को उठती नहीं और बहुत अच्छी सलवार ये बन जाती है। इस सलवार में कोई भी झंझट नहीं होता है, ना प्लेट्स का, ना बेल्ट का और ना ही इसमें कलिया पोंचे जोड़ने का। और बनाने में देखिए बहुत ज़्यादा आसान है और लुक वाइज पूरा सलवार का ही लगता है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद एंड थैंक यू.